नमस्कार फ्रेंड्स, डॉक्टर्स मीट ऐसा मीट कि जो हमारे हेल्थ सर्विसेज को इन्हेंस करती है, सपोर्ट करती है, मोटिवेट करती है और स्ट्रेंथ देती है। आज उसी Tata Motors connecting aspirants aspiration connecting aspiration एक लोगो है टाटा मोटर्स डॉक्टर्स मीट का, और हम सभी लोग इन लोगों से जुड़कर, खास करके अगर डॉक्टर्स की बात करें तो अपने हेल्थ, वेलनेस और बहुत सारी चीज़ों को पॉजिटिवली गैदर करते हैं और मजबूत करते हैं। तो आज आइए, मैं सबसे पहले मैं बात करूंगा, आपका शुभ नाम क्या है डॉक्टर साहब?
मैं डॉक्टर अर्नब भट्टाचार्य हूँ।
जी, तो आज के मीट का मेन क्रक्स क्या है?
आज के मीट का मेन जो मैसेज है वो है समाज को हमारे तरफ से एक होलिस्टिक स्वास्थ्य का प्रदान किया जाए।
जी
होलिस्टिक का मतलब है ना केवल शारीरिक, इसके साथ मानसिक स्वास्थ्य एवं स्पिरिचुअल हेल्थ ऑल्सो।
जी जी जी
जिस कारण से आपने देखा होगा कि हमारे यहाँ पे वरिष्ठ विशेषज्ञ आए हैं जो कि हार्ट के विशेषज्ञ, शारीरिक विशेषज्ञ तथा मानसिक स्वास्थ्य के विशेषज्ञ भी आए हैं, जो शारीरिक एवं मानसिक स्वास्थ्य दोनों मिला के वो समाज के तरह एक ऐसा कंबाइंड हेल्थ का संदेश पेश करेंगे जिसमें मनुष्य टोटल तरह से स्वस्थ रहे।
जी तो कौन कौन से ऐसे लोग आए हैं जो बड़े डॉक्टर्स हैं हमारे शहर के या शहर से बाहर, जिनको आप बताना चाह रहे हो?
हाँ, आज के कार्यक्रम में डॉक्टर आलोक रंजन, एक विख्यात कार्डियोलॉजिस्ट जो सूरत गुजरात से आए हैं, किरण मल्टी स्पेशलिटी अस्पताल के। डॉक्टर ललित कपूर साहब जो फेमस कार्डियो सर्जन हैं कलकत्ता एन एच ग्रुप के, वो आए हैं, तथा डॉक्टर अमृत पट्टजोशी जो हेड ऑफ डिपार्टमेंट साइकियाट्री हैं हाईटेक मेडिकल कॉलेज भुवनेश्वर के। ये तीन विशेषज्ञ आए हैं एवं वे अपने विशेष विशेष स्पेशलिटी के ऊपर कार्यक्रम पेश करेंगे। तथा हमारे इस कॉन्फ्रेंस में एक सेकेंड डे में बहुत जगह से विशेषज्ञ आएंगे, जिसमें शामिल रहेंगे डॉक्टर आलोक रंजन खुद, डॉक्टर ललित कपूर साहब, डॉक्टर मानिक कटुरुका जो किडनी स्पेशलिस्ट हैं, डॉक्टर रंजन कुमार दास साहब जो मेडिका कोलकाता से आएंगे, वो लंग के स्वास्थ्य के ऊपर बोलेंगे, डॉक्टर पार्थो प्रतिम चौधरी जो हार्ट के विशेषज्ञ हैं हमारे मेडिट्रीना हॉस्पिटल जमशेदपुर के। तो इतने सारे विशेषज्ञ आएंगे जो के तरह तरह के वैरायटी, हर ऑर्गन को लेकर डिस्कशन होगा। तो इससे आप समझ सकते हैं कि कितना वैरायटी और रिच कॉन्फ्रेंस का हम लोग का थीम है।
जी जी बहुत रिच कॉन्फ्रेंस का थीम है, जहां होलिस्टिक मेडिसिन की बात होती है तो इन टोटल मेडिसिन की बात होती है। इन टोटल मतलब आपके हर एक एस्पेक्ट से आपके बॉडी को वेल करने की, और उसी को हम लोग वेलनेस कहते हैं। सर, आपका बहुत बड़ा प्रैक्टिस है, बहुत बड़े दिनों से आप लोगों की सेवा करते आए हैं।
तो मैं ज़रूर चाहूँगा कि आज के जो मीट और कॉन्फ्रेंस है उसके विषय में कुछ आप कहें, अपना पूरा परिचय हमारे दर्शकों को बताने के साथ।
मेरा नाम हुआ डॉक्टर संजय कुमार और मैं टाटा मोटर्स अस्पताल को, को लीड करता हूँ। मैं यहाँ का इंचार्ज हूँ। ये जो कॉन्फ्रेंस है और कॉन्फ्रेंस हर साल करते हैं और इस बार उसका उनचासवां संस्करण है। इस कॉन्फ्रेंस का मुख्य उद्देश्य है कि हम अस्पताल को दिन प्रतिदिन हम उसका अपग्रेडेशन कर रहे हैं और इंफ्रास्ट्रक्चर में, डॉक्टर्स में, प्रैक्टिसेस में। मुख्य उद्देश्य है कि हम जो यहाँ प्रैक्टिस कर रहे हैं और जो जो इससे एक्सपर्ट्स हैं जो कि बाहर प्रैक्टिस कर रहे हैं उसके कंपेयर करें तो हम एग्जैक्टली कहाँ हैं। हमारे जो डॉक्टर्स हैं उनका भी जो प्रेजेंटेशन हुआ उसके आधार पे अब लगता है कि हम किसी भी नेशनल इंस्टीट्यूशन से जो वहाँ की जो प्रैक्टिसेस है उस स्थान पर टाटा मोटर्स अस्पताल के जो सर्जन्स हैं या जो फिजिशियन हैं या जो इंटेंसिव केयर के लोग हैं वो पहुंच गए हैं और जो नॉलेज या इंफॉर्मेशन जो एक्सपर्ट से मिलते मिलता है उसको अपने प्रैक्टिसेस में, उत्थान में हम लोग उसको अडॉप्ट करते हैं। ये रहा कॉन्फ्रेंस की बात। साथ साथ पैरेलली देखेंगे कि अस्पताल में हम लोग बहुत सा पिछले एक वर्ष में एक है एक क्वालिटी इंडिकेटर होता है कि अस्पताल का क्या क्वालिटी है, उसको बोलते हैं N A B H certification. अस्पताल आज हमारा जो क्वालिटी के आधार पर एक N A B H with distinction ये अस्पताल है। अब है कि मरीज जाते हैं जिनके पास हेल्थ इंश्योरेंस है उनको पहले पैसा लेके आना पड़ता था, अब है कि कैशलेस की सुविधा है। आपका हेल्थ इंश्योरेंस है, आप आइए, आपको पैसा अपने पास से जमा करने की ज़रूरत नहीं है, आपको इलाज इंश्योरेंस के आधार पर दिया जाएगा और फिर आप सुविधा आप उपलब्ध कर सकते हैं। रहा टेक्नोलॉजी की बात, अब है कि आई सर्जरी में है, अब लेज़र की सुविधा चाहिए। अब हमारे अस्पताल में लेज़र सुविधा आई ऑपरेशन में उपलब्ध है। ग्लोकोमा के लिए जिसके लिए मरीज पहले कलकत्ता जाते थे, बाहर जाते थे, वो सुविधा अब टाटा मोटर्स अस्पताल में उपलब्ध है। आई सी यू की बात करें, पहले आई सी यू में अब गंभीर मरीज की ज़रूरत पड़ती थी, मरीज को रखने का जगह की कमी थी और कोविड में इसकी ज़रूरत और बढ़ गई। तो हम लोगों ने आई सी you bed को आठ से बढ़ा करके बीस कर दिया, जिससे कि हम गंभीर मरीजों की सेवा कर सकें। सर में चोट, हेड इंजरी के साथ पेशेंट आते थे, क्रिटिकल पेशेंट, उसको कहाँ भेजे, सिक पेशेंट है। अब है कि हमारे यहाँ अब न्यूरो सर्जरी की सुविधा उपलब्ध है। गंभीर से गंभीर मरीज हेड इंजरी और स्पाइन इंजरी के साथ अब अपने यहाँ इलाज कर रहे हैं।
साथ साथ जो मेरा जो पहले से डिपार्टमेंट था, जैसे जनरल सर्जरी, ऑर्थोपेडिक्स से, साइकेट्री, मेडिसिन, पीडियाट्रिक्स से, उन डिपार्टमेंट में भी टेक्निकल जो ग्रोथ होता है वो अब हम जो जो स्टैंडर्ड होता है उस पर अब हम लोग अब प्रदान कर रहे हैं। अब अस्पताल अपना डी एन बी टीचिंग अस्पताल है कि हमारे यहाँ ये सुविधा है कि जो पोस्ट ग्रेजुएट जैसे मेडिसिन में, सर्जरी में, गायनी, एनेस्थीसिया, E N T, orthopaedics में तीन साल के लिए गवर्नमेंट ऑफ india से बच्चे नीट एग्जामिनेशन द्वारा आकर के ट्रेनिंग लेते हैं और ट्रेनिंग के बाद एग्जिट एग्जामिनेशन में वो उत्तीर्ण होते हैं। तो अभी रिकॉर्ड है कि पिछले दस वर्षों में हम लोग लगभग पंचानवे से सौ प्रतिशत जो हमारे यहाँ ट्रेनिंग हुई है और स्टैंडर्ड ऑफ ट्रेनिंग बताता है वो उत्तीर्ण हो रहे हैं। तो पढ़ाई का भी एक हम लोग एक लेवल एक एक अस्पताल में आ गया है, जिससे कि हम बेहतर तरीके से डॉक्टर को, जो फ्यूचर डॉक्टर्स है, उसको भी ट्रेन कर सकते हैं, जो कि जो कम्युनिटी में जा कर के वहाँ अपनी सेवा प्रदान कर सकें।
जी।
ऑल्सो एक दूसरी चीज़ है, अभी डॉक्टर पवन सर से बात कर रहे थे कि school health, community awareness, Covid के बारे में जानकारी, वो भी अब हम लोग कम्युनिटी में जा कर के लोगों को बता रहे हैं कि किस तरीके से वो अपने स्वास्थ्य के प्रिवेंटिव, मतलब प्रिवेंटिव एस्पेक्ट में वो अपने हेल्थ के बारे में जागरूक रहें, जिससे कि कोई वो गंभीर बीमारी से वो अपने को बचाव कर सकें।
जी जी सर, बहुत सुंदर बात सर कही। आज भारत सरकार का सबसे बड़ा एक रोल है और मोटो है कि प्रिवेंटिव मेडिसिन पे लगभग चालीस परसेंट पैसे खर्च किए जाएं, क्योंकि जब हम कहा जाता है prevention is better than cure, कि अगर हमने बीमारी को शुरू होने से पहले ही रोक लिया तो हमें हमारे मरीजों को हॉस्पिटल तक जाने की आवश्यकता नहीं होगी। लेकिन अगर खुदा न खास्ता आप नहीं रोक पाए अपनी डिजीज़ को, तो जब आप टाटा मोटर हॉस्पिटल में आते हैं तो सर ने जैसे कहा कि बड़ी सारी अत्याधुनिक सुविधाओं से लैस होती जा रही है हॉस्पिटल। अब यहाँ पर इंटर्न्स की भी पढ़ाई करवा रहे हैं, जो सीनियर रेजिडेंट डॉक्टर जिनको हम लोग कहते हैं टेक्निकल शब्द में। सर, ये हॉस्पिटल अपने आप में बहुत अनूठा है। सबसे पहला अगर बात हम लोग करें तो टी एम एच हॉस्पिटल हो गया है ना, दूसरी बात करें तो हम लोगों का जो अपना एम जी एम अस्पताल है, और इस पार्ट की बात करें jamshedpur का, टाटा मोटर्स हॉस्पिटल अपने आप में बहुत बड़ा अनूठा है, टिन प्लेट सेंटर में आता है। तो क्या ऐसा कुछ हो सकता है कि आने वाले दिनों में जब कोई भी जो पैंडेमिक हो या कोई भी ऐसी बातें हों, तो हमारे पूरे इस झारखंड के पूरे अपने पेरिफेरल एरिया के इस सारे हॉस्पिटल्स में कोई एक ऐसी कोऑर्डिनेशन हो कि जो हम लोग मिलकर तुरंत उसको फौरी इलाज दे सकें और प्रिवेंटिव मेडिसिन को तुरंत लोगों तक पहुंचा सकें? क्या ऐसी कोई नेटवर्क की तैयारी हो रही है?
नहीं, आपका बहुत वाजिब प्रश्न है और इसका एक बहुत ही अच्छा एग्जाम्पल ये कोविड पैंडेमिक रहा।
जी।
कोविड पैंडेमिक के समय जो आपका जो ईस्ट सिंहभूम के जो जो आपके जो अधिकारीगण हैं उनके साथ टाटा ग्रुप, टाटा ग्रुप मतलब Tata steel, Tata main hospital, Tata Motors hospital, tin plate hospital, जिस तरीके से हम लोग ने एक और एम जी एम अस्पताल जिस तरीके से कोऑर्डिनेशन किया,
जी।
It was ये एक डायनेमिक था कि कोई मरीज आ रहा है जो कि गवर्नमेंट लग रहा है, हम लोगों ने करीब दो सौ बेड उपलब्ध किया। टाटा स्टील तो बहुत बड़े पैमाने पे उपलब्ध किया। तो इतना भयावह पैंडमिक को भी जिस तरीके से jamshedpur या ईस्ट सिंहभूम में उसको हम लोगों ने मुकाबला किया, ये खुद में एक अपने को अपने को एक एक शाबाशी देने की बात बोले या अपने को खुद एक कॉन्फिडेंस देता है कि फ्यूचर में भी कभी इस तरीके का पैंडमिक या कोई परेशानी होती है उसको हम लोग हैंडल कर सकते हैं। दूसरी चीज़ वैक्सीनेशन की बात, कोविड वैक्सीनेशन की बात, आप देखेंगे कि इस सिंहभूम का जो वैक्सीनेशन भी जो कोविड का हुआ वो हम समझते हैं कि पूरे राज्य में ये आगे सबसे बेहतर तरीके से यहाँ हम लोग कर पाए, ये जस्ट because हम लोग का आपस का कोऑर्डिनेशन बहुत ही बेहतर था।
जी जी
तो ये है कि कोऑर्डिनेशन की बात करें, ये हम लोग अच्छे तरीके से कर सकते हैं।
जी सर, जी सर, अब मैं एक लास्ट सर क्वेश्चन पूछना चाहूँगा कि सर मैंने देखा है कई एक ऐसे जगहों पे, कई एक ऐसे मुल्क में, देशों में कि वहाँ पर जैसे कम्युनिटी मेडिसिन होता है उसी तरीके से वहाँ पर लोग डॉक्टर्स अपने आप कुछ लोगों को ग्रुप बना करके कैंप लगाया करते हैं, खास करके उस एरिया में जहाँ से लोग यहाँ आ नहीं सकते, क्योंकि यूरोपियन कंट्री जो बहुत ऐसा देश है जहाँ पर हमारे झारखंड जैसा वातावरण है, मतलब दूर दराज के गाँव इलाके हैं। तो सर क्या हम लोग कुछ इस तरह से आ, कुछ ऐसे सोशल वर्कर्स को साथ मिलाकर, टाटा कंपनी के कुछ मैनेजमेंट्स और कुछ ऐसे वॉलंटियर्स को मिलाकर क्या हम लोग ऐसा फ्यूचर में कर सकते हैं? क्योंकि झारखंड गाँव का राज्य है और यहाँ खासकर आदिवासी ट्राइबल बेल्ट है और हमारे पास लोगों में अवेयरनेस की बहुत कमी है और लोग यहाँ पर गाँव में क्वैक्स या बहुत ऐसे लोगों के चक्कर में फंस जाते हैं और डिजीज़ को ख़राब होने के बाद आपके हॉस्पिटल में पहुंचते हैं, जिसके साथ आपको जूझते लड़ते और उस बीमारी से बचाते हुए बहुत जद्दोजहद करना पड़ता है। तो क्या इसके तरीके का कुछ तैयारी है या हम लोग उसमें आपकी क्या सपोर्ट कर सकते हैं?
आ, ये मैं टाटा मोटर्स और टाटा ग्रुप का एक C S R corporate social responsibility है, और अभी बताएंगे जो हमारी जो सी एस आर टीम है बहुत ही प्रोएक्टिवली अभी उनका देखेंगे कि एक माल न्यूट्रिशन, जो बच्चे जो कुपोषण का शिकार होते हैं, उनकी टीम अगल बगल गांव में जा कर के अवेयरनेस सेशन करना, और ऐसे बच्चे जिसका कि वजन काफ़ी कम है उसको अपने यहाँ हम लोग की जो परिवार कल्याण संस्था में एक संस्था है जहाँ कुपोषण से जो बच्चे हैं उसको वहाँ पे फ्री फ्री ऑफ कॉस्ट बच्चे को और मदर को सपोर्ट करते हैं।
जी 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 जी
सी एस आर की डॉक्टर्स की टीम अगल बगल विलेजेस में जा कर के हेल्थ अवेयरनेस प्रोग्राम, और उसमें टाटा मोटर्स के अस्पताल के डॉक्टर्स भी उनके साथ एसोसिएट होकर के स्कूल्स में जाते हैं, बच्चों को इंफॉर्मेशन देना, उनको नॉलेज देना। तो एक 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 हम लोग एक ऑलरेडी एक एक लेवल पे हम लोग कम्युनिटी से जाकर के जुड़ चुके हैं और इसको, हाँ ये ज़रूर है कि इसको हम लोग फर्दर एक्सपैंड कर सकते हैं, लेकिन हम इस बात का हमें गर्व है कि हमारा ऑर्गेनाइजेशन जिस तरीके से लोगों से साथ एसोसिएट हो रहा है और इसका हमको अब रिजल्ट नज़र आ रहा है कि जिस तरीके से अब बच्चे अवेयर हो रहे हैं और प्रोएक्टिवली जिसका अवेयरनेस करते हैं, तो अब जो गंभीर बीमारियां का ग्रेजुअली, अभी तो बहुत समय लगेगा because आबादी बहुत ज़्यादा है, लेकिन इसका जो अच्छा जो रिज़ल्ट है वो अब नज़र आने लगा है डिफरेंट आयाम में।
जी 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 जी
जैसे अनीमिया की बात करें, खून की कमी है, मदर जो प्रेग्नेंट मदर है, जो आपकी जो मदर एंड चाइल्ड हेल्थ की बात करते हैं, उसमें इन वैक्सीनेशन से या उनका खान पान क्या करने का है, उसका रिजल्ट तो अब है कि मैटरनल मोर्टेलिटी रेट और नियोनेटल मोर्टेलिटी रेट, ये दो इंडिकेटर है कि कितना इफेक्टिव है। तो हमारे यहाँ इस तरीके में इसका रेट आ, किसी भी अच्छे जो स्टैंडर्ड में वो मैच करता है। तो ये काफ़ी एक अच्छा एक्टिविटी है अपना।
जी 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 बहुत बहुत धन्यवाद सर। आज बड़ी सुंदर चर्चा रही और आज का जो एक कॉन्फ्रेंस है, आज से शुरुआत हुई है, कल अंत होगी इसकी, और एक कॉन्फ्रेंस डॉक्टर्स के लिए ही नहीं, उन सभी लोगों के लिए, पूरे जमशेदपुर ही नहीं पूरे झारखंड के लोगों के लिए, मेडिकल प्रैक्टिशनर्स के लिए और प्लस सोसाइटी के उन सब जागरूक लोगों के लिए आवश्यक है कि जाने कि हेल्थ सर्विसेज कितनी इंपॉर्टेंट है। खुद ब खुद डॉक्टर्स अपने आप को तैयार करते हैं नित्य नए तरीके से डिजीज से जूझने के लिए और डिजीज को जड़ से मिटाने के लिए। हमारे प्रधानमंत्री का भी यही सपना है, हमारे मुख्यमंत्री का भी यही सपना है और हमारे एम डी का भी यही सपना है। क्यों? क्योंकि टाटा सिर्फ टाटा नहीं है, टाटा ट्रस्ट है, टाटा एक बेहतर सर्विसेज है, टाटा एस्पिरेशन है, टाटा हम सब लोगों की उम्मीद और आशा है, टाटा पूरे भारतवर्ष को एक बेंचमार्क देने वाली प्लेटफॉर्म है और भारत को उड़ान देने वाली दो पंख हैं। नमस्कार, डॉक्टर अनु शर्मा की तरफ से।